Triple four awakening and angelic guidance में आप सभी का स्वागत है। ओम नमः शिवाय, जय माँ दुर्गा। दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में देखेंगे कि आपके पार्टनर की क्या करंट एनर्जी है, अभी वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, उनकी एनर्जी आपको लेकर के कैसी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर इस चैनल पे नए आए हैं तो आपका बहुत बहुत मोस्ट वेलकम है। तो यहाँ पर देख ले कि क्या है आपके पार्टनर की current energy. Angel please guide करें आपके पार्टनर की क्या करंट एनर्जी है। और मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं उन सभी को हैप्पी valentine day. तो फर्स्ट कार्ड यहाँ पे जो निकल के आया है, second chakra archangel Ariel, second chakra से संबंधित है ये कार्ड। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर जो है वो बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक है, सेक्सुअली आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड फील कर रहे हैं और आपको लेकर के एक गजब का उनके पास अट्रैक्शन है। आप उनको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हो। दुनिया में कोई इंसान आपके जितना खूबसूरत उनको फील नहीं कराता। मतलब आप दुनिया के सबसे खूबसूरत इंसान उनकी नज़र में हो। आपकी आईज, आपके हेयर, आपका ड्रेसिंग सेंस और आपकी जो क्वालिटी है वो उनको बहुत ज़्यादा पसंद करती है, बहुत एडमायर करते हैं आपको। यहाँ पे ये फील हो रहा है। ऐसा लगता है कि जब वो आपके साथ होते हैं ना तो दुनिया की उनकी सारी खुशी उनको मिल जाती है आपके साथ होने पर। यहाँ पे ये लग रहा है बहुत ज़्यादा विश फुलफिलमेंट आप एक तरह से उनके लिए हो, उनकी हर खुशी का आप ख्याल रखते हो। आपके साथ ऐसा लगता है रह करके कि वो हेवन में है। वो हर एनर्जी को बहुत ही खुशियों के साथ फील करते हैं और आपके साथ यूनियन को एक्सपेक्ट करते हैं। no contact में होते हुए भी आपके साथ एक हायर वाइब्रेशन में रह करके वो यूनियन में ही है। आपके साथ उन्हें लगता ही नहीं कि आपसे वो सेपरेट है। उन्हें ये फील होता है, आपसे सेपरेशन फील ही नहीं होता। चाहे आप बात बंद कर दें, चाहे आप ब्लॉक कर दें, चाहे आप उनको इग्नोर करें या वो इग्नोर करें, चाहे आपसे महीनों या घंटों आपसे नहीं भी बात होती है तो भी उनको सेपरेशन फील ही नहीं होता। उनको लगता है कि आपकी एनर्जी कहीं ना कहीं आसपास है, वो इतना ज़्यादा अट्रैक्ट है आपसे। उनकी एनर्जी फील्ड में आप हो, उनकी एनर्जी ऐसी है कि वो दूर होते तो भी आपकी फील उनको हमेशा होती रहती है। हायर वाइब्रेशन में, हायर रिल्म्स में वो आपसे कनेक्टेड है। यहाँ पे ये फील हो रहा है।
नेक्स्ट क्या है उनकी एनर्जी? वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों। नेक्स्ट एनर्जी उनकी क्या है? तो नेक्स्ट है इनका मैन होल्डिंग अ हार्ट। यस, बहुत ही ज़्यादा ये इंसान आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, आपसे बहुत ज़्यादा मिलना चाहता है, मतलब अपना आपके लिए ना इसने अपना पूरा दिल निकाल के रख दिया। भले ही ये सेपरेशन में हो, लेकिन ये आपके लिए उस हर परिस्थिति से लड़ जाना चाहता है। आप, आपको पाने के लिए आपसे ही लड़ जाना चाहता है। हो सकता है कि कोई परिस्थितियां आपको उससे दूर ले गई हो, आपको लगता है कि आपको सच्चा प्यार नहीं करता, लेकिन ये इंसान सच्चा प्यार करता है, बहुत ही ज़्यादा आपसे प्यार करता है। इसके दिल में न सिर्फ आप ही हो। गार्डन गार्डन फील करता है ये। ये इंसान जो होता है ना, अपने लिए आपके साथ होकर के ना इनका दिल गार्डन गार्डन हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा हैप्पीनेस फील करता है। इसकी हैप्पीनेस भी आपसे है, इसकी जो भी हैप्पीनेस है वो सब कुछ आपसे है। अपनी फीलिंग्स आपके साथ ही शेयर करना चाहता है, अपनी फीलिंग्स को दबाए रखता है, पर हो सकता है नौ घंटे में, अगले चार घंटे में, अगले पाँच घंटे में उनका मैसेज आए, अगले तीन घंटे में, यानी तीन से लेकर के नौ घंटे में, नाइन आवर्स बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, या नौ बजे रात बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि नौ बजे तक आज आपको कुछ न कुछ मैसेज आएगा इनका, और ये इंसान अपनी फीलिंग्स आपके साथ शेयर करेगा। नाइन नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या एनर्जी है? सो नेक्स्ट एनर्जी है इनडिसीजन। कुछ लोग जो सेपरेशन में हैं उनके लिए इनडिसीजन का कार्ड आया है। उनको समझ नहीं आ रहा है वो कैसे आपको अप्रोच करें। no contact में है, आपने रास्ता बंद कर दिया है उनके आने का, उनके कांटेक्ट करने का, उनके मैसेज करने का। वो इंसान समझ नहीं पा रहा किस रास्ते को चुने। एक तरफ येलो बटरफ्लाई है और एक तरफ वाइट बटरफ्लाई, किस रास्ते पे वो जाए, कंफ्यूजन है। थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकती है यहाँ पर किसी किसी के रिलेशनशिप में।
अब वो सोच रहे हैं, बीच रास्ते पे वो खड़े हो गए, अब उनको डिसाइड करना है, या तो आप या थर्ड पार्टी, ऐसा उनको लग रहा है। उनको लग रहा है अगर सही डिसीजन नहीं लिया तो आप उनके हाथ से चले जाएंगे, गलत डिसीजन का खामियाजा इनको भुगतना पड़ेगा। अगर अभी इन्होंने डिसाइड नहीं किया, अभी इन्होंने तय नहीं किया क्या इनको क्या करना है और क्या चुनना है, तो ये आपको खो देंगे। इनको ये फील हो चुका है, ये डिसाइड करने के कगार पे है, ऐसी परिस्थिति से गुजर रहे हैं कि अब इनको डिसाइड करना है, CONTACT और no CONTACT, CONTACT और no CONTACT टू यू, करना है नहीं करना है, have to CONTACT, have not to CONTACT. यहाँ पे ये फील हो रहा है। ये पता है इनको कि अगर आपके तरफ जाएंगे तो प्रॉस्पेरिटी, अबेंडेंस सब कुछ है, और आपसे दूर गए तो इनके लाइफ में एक तरह का रुकावट इनके लाइफ में आ जाएगा। ऐसा लगेगा कि जो कुछ भी चल रहा है इनके लाइफ में वो सब एक थम सा जाएगा, ऐसा इनको फील हो रहा है। या कर्मा साइकिल, 8 नंबर कर्मा शनि का है नंबर, या फिर इनको कर्मा पे करना पड़ेगा। अगर सही डिसीजन लेते हैं तो इनके लिए, इनके लिए बहुत खुशी की बात है, बल्ले बल्ले है, और नहीं लेते हैं तो इनको कर्मा पे करना पड़ेगा। यहाँ पे ये फील हो रहा है, इनकी एनर्जी ऐसी है। बैकग्राउंड नॉइज अगर हो दोस्तों तो प्लीज सॉरी। और कोई एनर्जी एंजल, और कोई energy, yes, the thinking man again बहुत सोच रहा है ये इंसान आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहा है। How to create family with you, आपके साथ कैसे फैमिली बनानी है, अपने सपनों को कैसे पूरा करें, कैसे आपसे शादी करें, शादी करने की एनर्जी सोच रहे हैं, कैसे आपको मनाएं, कैसे आपको अपने लाइफ पे लेके आए और कैसे आपसे शादी करके एक हैप्पी फैमिली बनाए। इनका सपना है कि आपके साथ एक हैप्पी फैमिली क्रिएट हो, पर ये सोच ही पा रहा है, सोच रहा है, सोच हो रहा है, सोचते सोचते पता नहीं क्या कहाँ तक सोचेगा।
पुरानी बातों को अपने दिल से लगाए रखा है इन्होंने, पुरानी यादों को इसने अपने दिल से लगाए रखा है। आपके मैसेज, आपकी फ़ोटोज़, आपके जो भी दिए गए गिफ्ट हैं, आपके हर एक चीज़ को इसने संभाल कर रखी है और उन चीज़ों को ये बहुत ही बखूबी देखता है, रोज़ देखता है, आपको स्पाई करता है। उसको लगता है कि आपसे दूर रह करके ये खुश नहीं है, यहाँ पे ये भी फील हो रहा है। और ये ना कभी-कभी ये भी लग रहा है कि अगर आप इसके जीवन में नहीं हो तो आप इतने खुश कैसे हो सकते हो? आप ये क्यों दिखा रहे हो कि आप बहुत ज़्यादा खुश हो? आप रो क्यों नहीं रहे हो इसके बगैर? इसको ये फील क्यों नहीं हो रहा है? ये डिटैचमेंट फील कर रहा है। ऐसा लग रहा है कि आप दूर हो, दूर से ही देख रहा है, लेकिन इसको ये फीलिंग्स नहीं आ रही है अटैचमेंट वाली किसी के लिए है, क्योंकि यहाँ पे जो फीलिंग्स थी सो आपसे बहुत ज़्यादा कनेक्टेड फील कर रहा है। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिनको डिटैचमेंट की भी फीलिंग आ रही है। यहाँ पे आपको खुश देख रहा है, कहीं ना कहीं इसके दिल में ये भी दिख रहा है कि कुछ लोगों के लिए कि आपको खुश देख करके ये भी खुश हो रहा है, लेकिन इसको ये फील हो रहा है कि आप इसकी तरफ क्यों नहीं आ रहे हो, आप क्यों नहीं गिड़गिड़ा रहे हो इसकी तरफ आने के लिए। आपको गिड़गिड़ाना चाहिए था, इससे प्यार की भीख मांगनी चाहिए थी, पर आप इतने बदल कैसे गए हो? आप शादी, बच्चे या फिर आप अपने फ्यूचर प्लानिंग के बारे में इससे बात करते हो और ये इंसान जो है आपको बीच रास्ते पे बात को ख़त्म करके या पाउस पे ला करके आपको छोड़ देता होगा कि ठीक है बाद में बात करेंगे, और फिर ये आपको ऑफलाइन हो जाता होगा या लॉन्ग डिस्टेंस में भी यहाँ पे लग रहा है कुछ लोग हैं, इससे इससे पता चल रहा है कि लॉन्ग डिस्टेंस है आप लोगों के बीच में। तो बातों को बीच में ही छोड़ देता है और कंप्लीट नहीं करता है। लेकिन अगर इसके मन की बात कहें तो इसके मन में ये चल रहा है कि आपके साथ फैमिली क्रिएट कैसे करें, आपको कैसे अपना प्रपोजल दें। ये इंसान किसी किसी के लिए ये भी हो सकता है कि कोई व्यक्ति के लिए नया प्रपोजल भी आ सकता है आज के दिन। कोई आपको हैप्पी valentine day बोल सकता है, कोई नया इंसान आपको प्रपोज कर सकता है, कोई आपकी लाइफ में न्यू मेंबर आ सकता है और कोई ओल्ड मेंबर आपका वेट कर रहा है।
सोच रहा है कि कैसे आपके जीवन में आया जाए। आपके एक्स आपका वेट कर रहा है, वो ये वेट कर रहा है कि आप ही सामने से चले आए और इनको नॉक नॉक करके पूछे कैसे हो, कहाँ हो, कैसी हो, कहाँ हो, तुम मुझे याद क्यों नहीं करते या करती। ये इसका वेट कर रहा है। बट एट लास्ट ये मैसेज करेगा, ये मैसेज करेगा, हार के ही मैसेज करेगा, हार पार के मैसेज करेगा ये इंसान। और क्या है इनके मन में एंजल, इनकी एनर्जी, इनकी एनर्जी और क्या है? हम्म, इनके मन में क्या है एंजल गाइड करे। ओफो, तड़प बहुत है पर पेशेंस रखना है। तड़प रहा है आपको पाने के लिए, पर अपने आप को रोक करके भी इसने रखा है। ये इंतजार कर रहा है कि आप ही कहीं ना चले आओ, आप ही बोल दो आगे से आकर के। वेट कर रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं क्लॉक वेट कर रहा है आपके आने का, पर ये पूरी तरह से डिवाइन से आपको मांग रहा है। किसी तरह से कांटेक्ट हो जाए आपसे, किसी तरह से बात हो जाए आपकी, आपकी एनर्जी फील्ड इसको खींच रही है। आप बहुत ज़्यादा यहाँ पर मुझे लगता है कि ऐसी परिस्थिति में हो कि आप बहुत बैलेंस हो, और ये आपको बैलेंस देख करके ना यहाँ पे ये जो था इसको समझ नहीं आ रहा है कि आप इतने बैलेंस कैसे हो सकते हो। इसके जाने के बाद आप इतने शांत कैसे हो गए? क्योंकि जो मैं रीडिंग भेजी थी शॉर्ट में, उसमें भी यही लग रहा था कि आपने गुस्से में ब्लॉक कर दिया है कि अब बहुत हो गया, बस अब मुझे नहीं रहना, ये इंसान रहे अथवा ना रहे, चला जाए। जब इसने मेरी मेरी वैल्यू नहीं करनी है तो मैं रह करके क्या करूँगा या करूँगी इसके लाइफ में। जिस दिन इसको समझ में आएगा, इसको अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होगा, खुद ब खुद चला आएगा या चली आएगी। अब मुझे इसके लिए कुछ नहीं करना। और आपको इस एनर्जी में देख करके कि आप आ ही नहीं रहे हो, ये इंसान विचलित हो रहा है और आपको डिवाइन से बहुत मांग रहा है, बहुत ज़्यादा मांग रहा है कि किसी तरह से आपसे कांटेक्ट हो जाए, बात हो जाए। पर ये इंसान आज भी, आज भी एक हद तक वेट करेगा, एक हद तक वेट करेगा कि आप ही आकर के इस, इसको प्रपोज कर दो, और आप ही कुछ बोल दो और आप ही इसको मैसेज कर दो। और ये मन ही मन अपने अपने ईगो को सेटिस्फाइड होते हुए देखना चाहता है। बट मैं तो कहूँगी आप बिल्कुल भी मैसेज मत करना यहाँ पर, बिल्कुल भी मैसेज मत करना। यहाँ पे अगर ईगो की सेटिस्फैक्शन की बात है तो इसको बिल्कुल भी मैसेज मत करना। देखो कब तक आता है या कब तक आती है। अगर टाइमलाइन में रीयूनियन लिखा है तो होगी, अगर टाइमलाइन में रीयूनियन नहीं लिखा है तो आप कितनी भी कोशिश कर लो, रो लो, दौड़ लो, किसी के सामने गिड़गिड़ा लो, वो इंसान या कोई भी बंदा या बंदी आने वाला नहीं है। सो, अपनी एनर्जी वेस्ट मत करो और अपनी एनर्जी को किसी और तरफ लगाओ, वर्क में लगाओ, अपनी करियर को संवारने में लगाओ, काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ोगे। अपने आप वो एनर्जी अगर यूनियन होगी तो खींच लेगा। यहाँ पर है फाइव ऑफ अर्थ। कहा ना मैंने कि वो वेट कर रहे हैं कि आप उनके दरवाजे पे जाओ, आप नॉक करो कि कहाँ हो तुम, कैसे हो तुम या कैसी हो तुम, आप उनका हाल चाल लो। वो बहुत चिंता कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा। अब उनको फिक्र होने लगी, अब उनको पेशेंस रखते रखते वो इंसान परेशान हो गया। अब वो फिक्र होने लगी है कि अब कैसे भी करके बस आ जाओ और मिल लो और बात कर लो, मिल जाए। ये इंसान किसी किसी के लिए ये भी हो सकता है कि बहुत बेसब्री से इंतजार आपका कर रहा है और आपसे मिलने का इंतजार कर रहा है। या कुछ इंसान ये भी वेट कर रहे हैं कि कब आप अनब्लॉक करो उनसे और वो आपसे बात करें। बहुत ही ज़्यादा वेट कर रहे हैं कि जल्दी से आप अनब्लॉक करो और आपसे बात हो जाए। और कुछ इंसान जो हैं आपसे मिलने का वेट कर रहे हैं। हो सकता है आपके आपसे मिलने की इन्होंने कोशिश भी की हो, आपके शहर आए हो, आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश की हो। कुछ लोगों के लिए ये भी है कि इतने ज़्यादा अपने आप को अबेंडन फील कर रहे हैं कि आपसे मिलने के लिए बेसब्री से पहुंच भी जाए। यहाँ पे ये भी लग रहा है लॉन्ग डिस्टेंस पूरा करके ये पहुंच भी सकता है। उनके एक्शन क्या है एंजल बताएं, एंजल प्लीज। ओम नमः शिवाय। परमपिता परमेश्वर बताएं व्यूअर्स के पार्टनर के एक्शन क्या होंगे, एक्शन क्या होंगे next. So eight of fire, मैंने कहा ना ये इंसान आपको बहुत ही तेजी से मैसेज करने वाला है। एट ऑफ फायर, एक समय में ये बहुत सारा काम कर रहा है, बहुत कुछ सोच रहा है, मल्टीटास्किंग, इसके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। जल्दी से आपसे मैसेज करना है, जल्दी से आपसे मिलना है, जल्दी से आपसे बातें करनी है, जल्दी से अपनी फीलिंग्स को शेयर करना है, जल्दी से अपने काम को भी कंप्लीट करना है, जल्दी से सब कुछ करना है, जल्दी जल्दी, बहुत फास्ट, इतना ज़्यादा फास्ट है ना, बहुत ज़्यादा एक्टिव एनर्जी है। तो ये इंसान आपको मैसेज करेगा। मैंने नौ घंटे कहा था, नौ घंटे के अंदर में देखिएगा आपको मैसेज आएगा और बहुत अच्छे से बातचीत भी होगी, अपने इमोशंस को जो है वो बताएंगे। ये बहुत एक्टिव है। सेवन ऑफ फायर अनब्लॉक करेगा। अगर ये इंसान अगर ब्लॉक किया है इसने आपको, अगर इसने किया है तो ये इंसान जो है अपनी एनर्जी को बांध के अब नहीं रह सकता है, ये रिसिस्ट कर रहा है कि नहीं अब बहुत हो गया, बस अब यहीं तक, अब अनब्लॉक करना है, बात करना है, सबको ख़त्म करना है, जो कुछ भी आ, दुख है अपने जीवन में उनको दुख नहीं देना है। या आप इसके चलते रो रहे हो ये तो ये इंसान जो है ना आपको रोता हुआ नहीं देख सकता, अब बस बहुत हो गया, ये आपको हीलिंग करने के लिए भेजेगा। या अगर ये रो रहा है आपके लिए, आपने कुछ इसके साथ जो है झगड़े करने के बाद जो है ब्लॉक कर दिया है, तो ये इंसान को हीलिंग चाहिए। अब ये छटपटा रहा है आपके बगैर, अब इसको हीलिंग चाहिए, ये अब और दुख नहीं झेल सकता आपसे दूर होने का, आपसे दूर रहने का बिल्कुल भी हेल्प नहीं सकता। और इसको डिवाइन की गाइडेंस मिल रही है। इस इंसान को बहुत ज़्यादा ड्रीम आ रहा है डिवाइन के, और ये पागल पागल हो रखा है कि इसको ड्रीम में सिर्फ आप दिखते हैं, डिवाइन दिखते हैं, भगवान दिखते हैं, ईश्वर दिखते हैं, और इसने क्या खो दिया आपको खो करके। ये एक डिवाइन कनेक्शन था, इसको समझ में नहीं आया था कि ये कनेक्शन कोई ऐसा वैसा कनेक्शन नहीं, बहुत ही खास कनेक्शन है। इस इंसान को समझ नहीं आया था कि ये जिसको इग्नोर कर रहा है, ये जिसको जो वैल्यू नहीं दे रहा है, तो ये इंसान को समझ में आया कि जिसे मैं वैल्यू नहीं दे रहा वो इंसान डिवाइन के द्वारा कनेक्टेड है और इस टाइमलाइन में आपके साथ बने रहना ही इसकी विश थी और इसकी इसका सोल पर्पस था। अब ये पूरी तरह से टूट गया और डिवाइन अब इसको सपोर्ट करें कि इसको कहते हैं ना पीछे से पुश कर रहे। देखिए आप दोनों दोनों डिवाइन जो है ना इसको पीछे से जो है वो पकड़े हुए कंधे पर, इसको सपोर्ट कर रहे हैं, इसको पुश कर रहे हैं, बढ़ जा आगे बढ़ जा, अब बहुत हुआ, अब इतना ज़्यादा अपने आप को रेसिस्ट मत करो, माफ़ी मांग लो अपनी गलतियों की। इसको लग रहा है कि अपनी गलतियों की माफ़ी मांगनी चाहिए और अपनी गलतियों को सुधारना चाहिए और किसी को दुख नहीं देना चाहिए। अगर उनके वजह से आप दुखी हैं तो उनको ये फील हो रहा है कि उनकी वजह से अगर आप दुखी हैं तो वो अपनी गलतियों की माफ़ी आपसे मांगना चाहते हैं और इस रिश्ते को सुधारना चाहते हैं। जो भी उन्होंने गलतियां की हैं अब वो इस गलती को सुधारने की कोशिश में लगे हुए हैं। और भी कोई मैसेज है उनके एक्शन में, अब वो नेक्स्ट एक्शन क्या करेंगे? नेक्स्ट एक्शन तो बहुत ही अच्छा था। नेक्स्ट एक्शन में और भी कोई मैसेज एंजल?
नेक्स्ट एक्शन में कोई message? Yes, four of air, meditation, recuperation and contemplation. Healing चाहिए इस इंसान को। बहुत इंसान ने रेस्ट किया, अब हीलिंग से उठ करके ये एक्शन लेने के मूड में है। चलिए अब देखते हैं आपके लिए प्यारे प्यारे लव मैसेजेस कि ये आपको क्या कहना चाहते हैं। Love messages, so I want to marry you. Wow, आज के दिन अगर ऐसे मैसेजेस आ जाएं तो इससे अच्छे कोई मैसेजेस हो ही नहीं सकते हैं। I see your photos every day. Nice, मैंने कहा ही था कि वो आपकी फ़ोटोज़ देखते हैं, मैसेजेस पढ़ते हैं और आपको बहुत ज़्यादा याद करते हैं। डिवाइन, और कोई message? I dream of honeymoon night with you. और वो आपके साथ हनीमून नाइट बिताने की ड्रीम देख रहे हैं कि कैसे वो आपके साथ नाइट स्पेंड करेंगे, कैसे कैसे पोजेस करेंगे इसके बारे में। Will you let me back in your life, वो पूछना चाह रहे हैं कि आप फिर से उनको वापस अपने जीवन में लाएंगे। और I need you and your love also, और उनको आपका प्यार चाहिए और आपका, आपकी ज़रूरत है उनको बहुत ही ज़्यादा। इनके लिए ये भी आपके लिए मैसेज है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और लाइक ज़रूर करें इस वीडियो को, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें।